हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे Deled 3rd semeste के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों आज का जो हमारा विषय है शैक्षिक मूल्यांकन, ठीक है दोस्तों, आज इसी के बारे में दोस्तों हमें पढ़ना है। इसमें दोस्तों जो आज की टॉपिक है सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, ठीक है दोस्तों। अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाते रहेंगे। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इसमें जो, जो दिया है सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के बारे में जानते हैं। चलिए दोस्तों पहला आपको जो दिया है सतत मूल्यांकन, इसके बारे में दोस्तों जान लेते हैं। इसमें दिया है दोस्तों दक्षता आधारित मूल्यांकन शिक्षार्थियों की दक्षता पर आधारित न्यूनतम अधिगम के आकलन से। ठीक दोस्तों, इसमें जो कहने का तात्पर्य है कि जो मूल्यांकन है शिक्षार्थियों की यह जो दक्षता के आधार पर है कि दोस्तों बच्चों कितना न्यूनतम सीखने के आकलन से। ठीक दोस्तों, इसमें दोस्तों और देख लेते हैं। इसमें दिया है दोस्तों कि प्राथमिक स्तर की कक्षाओं में छात्रों को एक से सौ तक की गिनतियों का अभ्यास कराते हैं। ठीक दोस्तों, जो प्राइमरी कक्षाओं में बच्चों को एक से लेकर सौ तक जो गिनती है उसकी अभ्यास कराया जाता है। उन छात्रों में निम्नलिखित दक्षताएँ देखी जा सकती हैं। ठीक है दोस्तों, इसमें जो कर रहा है कि जो आप एक से लेकर हंड्रेड तक गिनती लिखवा रहे हैं या अभ्यास कराया जा रहा है या करा रहे हैं, तो उसमें जो छात्रों में निम्नलिखित दक्षताएँ देखी जा सकती हैं। चलिए दोस्तों जान लेते हैं कौन कौन से पॉइंट दिए हैं। दोस्तों जो इसमें पहला पॉइंट दिया है संख्याओं की पहचान। ठीक है दोस्तों, बच्चे कैसे संख्या की पहचान करेंगे, तो दोस्तों सबसे पहले बच्चों को हम उनकी जो जैसे वन हो गया, टू हो गया, फाइव, इसको लिखेंगे दोस्तों, उनको बार बार वो पहचान कराएँगे दोस्तों, ये वन है, ये टू है, ये फाइव है। ठीक है दोस्तों, तो धीरे धीरे बच्चे उस संख्या की पहचान करने लगेंगे। दोस्तों जो नेक्स्ट स्टेप है इसमें दिया है दोस्तों संख्याओं को लिखना। ठीक है दोस्तों, बच्चों को कैसे संख्या लिखना है, क्या करना है, बच्चों को कैसे गोला पढ़ना, तो दोस्तों इसमें बताया जाएगा कि कैसे आपको संख्या लिखनी है। ठीक है दोस्तों, ये इसकी बच्चों में सिखाई जाएगी। और दोस्तों जो आपका थर्ड पॉइंट है इसमें दोस्तों दिया है कि संख्याओं की धारणा। तो दोस्तों बचपन में कोई भी बच्चा अगर सीखने जाता है तो, तो दोस्तों उसको कुछ मालूम नहीं होता है, तो दोस्तों उसके एक मन में धारणा बन जाती है कि पाँच ऐसे लिखा जाता है, जीरो ऐसे लिखा जाता है, या थ्री हुआ ऐसे लिखा जाता है, तो ये मन में धारणा बन गई। तो दोस्तों एक बार जो मन में धारणा बन गई तो दोस्तों वो हमेशा के लिए स्थगित हो जाती है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट बात करेंगे। इसमें दोस्तों दिया है संख्याओं को लिखने का निश्चित क्रम। ठीक है दोस्तों, कोई भी चीज़ हो सिस्टमेटिक ढंग से वो अच्छी लगती है, तो इसलिए जो संख्याओं को लिखने का जो निश्चित एक क्रम होता है। और दोस्तों इसमें और देख लेते हैं, इसमें दोस्तों दिया है इसमें पूर्ण रूपेण दक्षता प्राप्त करना ही अधिगम प्रक्रिया है। तो दोस्तों इसमें कहने का तात्पर्य है कि जो दक्षता प्राप्त करना यही एक सीखने की प्रक्रिया है। और इस सीखने का जांच आप कैसे करेंगे, एक शिक्षक कैसे करेगा? तो दोस्तों इसके लिए एक शिक्षक को क्या करना पड़ेगा दोस्तों, मूल्यांकन का सहारा लेना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, आप नेक्स्ट स्टेप दोस्तों देख लेते हैं। दक्षता आधारित शिक्षार्थी अपेक्षित स्तर तक सीखने में असमर्थ है। ठीक है दोस्तों, और इसमें और जान लेते हैं, अर्थात शिक्षकों को कक्षा में समय समय पर दक्षता आधारित मूल्यांकन का अंकन करते रहना चाहिए। ठीक है दोस्तों, इसमें यह कहने का तात्पर्य है कि जो भी शिक्षक टीचर है वो कक्षा में समय समय पर दक्षता जानने के लिए बच्चे के अंदर कितना ऑब्जर्व किया या कितना अच्छा किया है, तो इसके लिए समय समय पर एक मूल्यांकन की ज़रूरत होती है। तो मूल्यांकन करना चाहिए जिससे मालूम चल सके कि बच्चा कितना सीखा है। ठीक है दोस्तों, इसमें दोस्तों और जो बोला इसमें कि जिससे छात्रों में दक्षता का ज्ञान हो सके। ठीक है दोस्तों, जिसमें छात्रों के अंदर उसके प्रति विकास हो सके, उसको नॉलेज प्राप्त हो सके और अधिगम प्रक्रिया को सबल बनाना चाहिए। जो दोस्तों जो सीखने की एक सिस्टम उसको आप आगे बढ़ा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसमें नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों सतत मूल्यांकन की अवधारणा। तो दोस्तों जो सतत मूल्यांकन की अवधारणा क्या होती है इसके बारे में जान लेते हैं। इसमें दोस्तों जो दिया है कि सतत मूल्यांकन मूल्यांकन की ऐसी व्यवस्था है जो सीखने सिखाने के साथ साथ चलती है। ठीक है दोस्तों, जो मूल्यांकन एक ऐसी प्रक्रिया या ऐसी व्यवस्था जो सीखने तथा सिखाने के साथ साथ ये निरंतर चलती रहती है, जिससे शिक्षार्थियों के अधिगम और व्यवहारों में होने वाले परिवर्तनों का पता लगाकर मूल्यांकन होता रहता है। ठीक है दोस्तों, इसके द्वारा इस प्रक्रिया के द्वारा किसी बालक के अंदर कैसा परिवर्तन हो रहा है या कैसा व्यवहार हो रहा है, उसके अंदर जो चेंजिंग आ रही है, तो दोस्तों ये आप इसका कैसे पता लगाएंगे? इसको दोस्तों आप समय समय पर मूल्यांकन करेंगे तभी आप पता लगा सकते हैं कि बालक के अंदर कितना ग्रोथ हो रहा है, कितना विकास हो रहा है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। तो इसमें दिया है दोस्तों सतत मूल्यांकन लिखित, मौखिक एवं अन्य विधियों के माध्यम से संपन्न होता है। तो दोस्तों जो सतत मूल्यांकन का ये दिया है कि इसमें आप लिखित या मौखिक या कोई भी विधि के माध्यम से आप संपन्न कर सकते हैं या आप उसको कर सकते हैं। और दोस्तों इसमें पॉइंट देख लेते हैं, सतत मूल्यांकन में प्रत्येक इकाई से शिक्षण के उपरांत विभिन्न उपकरणों से छात्रों का मूल्यांकन किया जा सकता है। ठीक है दोस्तों, आप कोई भी उपकरण ले, ले लीजिए, उसके द्वारा भी आप मूल्यांकन कर सकते हैं। इससे यह पता लगाया जाता है कि अध्यापित विषय वस्तु को छात्र समझ रहा है अथवा नहीं। ठीक है दोस्तों, ये जो जो भी विधियाँ हैं या सिस्टम है, इससे आप जो मूल्यांकन कर रहे हैं तो दोस्तों इससे एक टीचर पता लगाया, पता लगा सकता है कि जो छात्र है जो किसी वस्तु को या विषय वस्तु को कितना समझ रहा है या उस, उस पर कितना फोकस कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो दोस्तों टीचर उसी के अनुसार उसको शिक्षा प्रदान करेगा। दोस्तों इसमें और देख लेते हैं कि इसमें दिया दोस्तों सतत मूल्यांकन का महत्व। तो दोस्तों जो सतत मूल्यांकन का महत्व उसके बारे में जान लेते हैं। इसमें दोस्तों दिया कि सतत मूल्यांकन के महत्व को प्रदर्शित करने हेतु हम एक व्यवहारिक रूप से प्रस्तुत करते हैं। ठीक दोस्तों, जो सतत मूल्यांकन का प्रदर्शन या महत्व जो हम प्रदर्शित करते हैं यह एक व्यवहारिक रूप से भी हो सकता है। जान लेते हैं दोस्तों कैसे होगा। कक्षा उन्नति का प्रमुख साधन वार्षिक परीक्षा तथा उनके परिणाम होते हैं। तो दोस्तों जो कक्षा में उन्नति करता है या जो कक्षा में बालक ग्रोथ करता है तो तो दोस्तों जो उसका एक प्रमुख साधन है जो आप मूल्यांकन करते हैं वो वार्षिक परीक्षा के थ्रू आप परिणाम जो आता है उससे आप मालूम करते हैं कौन बच्चा कितना पढ़ने में दक्ष है या दक्षता प्राप्त किया है। चलिए दोस्तों इसमें और जान लेते हैं। संपूर्ण सकुल संकल्पना के माध्यम से अंतर्निहित सतत मूल्यांकन इस समस्या का प्रमुख समाधान है। ठीक है दोस्तों, इसमें और बात कर लेते हैं कि सतत मूल्यांकन के माध्यम में बालक की योग्यता तथा अयोग्यता के बारे में नियमित रूप से उपयोगी तत्वों का पता लगाना संभव हो सकेगा। ठीक है दोस्तों, जो ये सतत मूल्यांकन की प्रक्रिया है इसके माध्यम से दोस्तों किसी भी बालक के अंदर जो योग्यता है या अयोग्यता है इसके बारे में दोस्तों आप कैसे मालूम करेंगे नियमित रूप से, तो दोस्तों यही मूल्यांकन के द्वारा ही आप पता कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट स्टेप में दिया है दोस्तों, इस प्रकार सतत मूल्यांकन के परिणाम हमें शीघ्र प्राप्त होते हैं। ठीक है दोस्तों, जो आप प्रक्रिया हमेशा निरंतर करते रहते हैं तो इससे जो आपका मूल्यांकन के बाद जो आपका परिणाम मिलता है वो आपको शीघ्र ही मालूम चलता है। और जो सतत और जो सतत व्यापक मूल्यांकन स्वयं लक्ष्य न होकर लक्ष्य प्राप्त करने का एक साधन है। ठीक है दोस्तों, इसमें और देख लेते हैं, इस मूल्यांकन के द्वारा विद्यार्थी परीक्षा के भय से मुक्त हो सकेंगे। ठीक दोस्तों, जो बार बार निरंतर जो आपका मूल्यांकन होता है तो दोस्तों इसके अंदर इससे जो एक छात्र होता है उसके अंदर दोस्तों जो परीक्षा के प्रति जो भय होता है तो दोस्तों वो भय मुक्त हो जाता है, क्योंकि उसको बार बार वो क्रियाएँ करनी पड़ती हैं, मूल्यांकन किया जाता है, उसके द्वारा बच्चे का परीक्षा लिया जाता है। ठीक है दोस्तों, तथा समान रूप से मूल्यांकन के लिए वो तत्पर होंगे। ठीक है दोस्तों, उसके बाद वो जब भी आप मूल्यांकन कर सकते हैं उसके लिए वो तत्पर रहेंगे, हमेशा वो आगे रहेंगे। ठीक है दोस्तों, इसमें और पॉइंट देख लेते हैं। इसमें दोस्तों जो दिया है कि सतत मूल्यांकन की विधियाँ, तो दोस्तों हम बात कर, कर लेते हैं कि जो सतत मूल्यांकन की जो विधियाँ हैं उसके बारे में।
इसमें दोस्तों जो दिया है कि वर्तमान में परंपरागत रूप से सतत मूल्यांकन की प्रक्रिया विधियाँ निम्नलिखित हैं। तो दोस्तों जान लेते हैं कौन कौन सी विधियाँ निम्नलिखित हैं। तो दोस्तों इसमें जो पहला दिया है कि सतत परीक्षा, ठीक है दोस्तों, सॉरी दोस्तों सत्य परीक्षा। तो जो दोस्तों सत्य आपकी परीक्षाएँ होती रहती हैं तो उसके उससे दोस्तों जो आपका मूल्यांकन भी हो जाता है और कौन सा बालक कितना मार्क्स लाया है, तो इस आधार पर दोस्तों आप दक्षता प्राप्त कर, कर सकते हैं। दोस्तों कौन सा बालक कितना सीखा है या उसके अंदर कितनी ग्रोथ हुई, इससे पहले आप देखेंगे बच्चा कितना मार्क्स लाया था, तो दोस्तों उससे आप मूल्यांकन कर सकते हैं कि बच्चे के अंदर क्या ग्रोथ हुआ है। और दोस्तों जो सेकेंड आपका इकाई परीक्षण है और दोस्तों जो आपका थर्ड है वह मानस वह है मासिक परीक्षण। ठीक है दोस्तों, जो मासिक रूप से ये परीक्षाएँ ली जाती हैं, मूल्यांकन किया जाता है, इसके थ्रू आप मालूम कर सकते हैं। और दोस्तों जो फोर्थ पे वह सेमेस्टर प्रणाली है। ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, जो सेमेस्टर प्रणाली ये भी आपका छः छः महीने पे एग्जाम होता रहता है, ये भी आपका एक मूल्यांकन है। ठीक है दोस्तों, कि आपने कितना सीखा है, कितना मार्क्स लाए हैं, तो आपके अंदर क्या क्वालिटी इसके बारे में मालूम चलता है। अब दोस्तों आप जो सतत मूल्यांकन पढ़ लिए, आप दोस्तों इसके बाद हम व्यापक मूल्यांकन का अर्थ के बारे में जानेंगे, व्यापक मूल्यांकन के बारे में जानेंगे कि इसके जो इसका जो सारांश क्या होता है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। इसमें दोस्तों दिया है कि व्यापक मूल्यांकन एक ऐसी प्रक्रिया है जो मानव जीवन के सभी पक्षों को प्रभावित करती है। तो दोस्तों इसमें जो कहने का तात्पर्य है कि जो व्यापक मूल्यांकन एक ऐसी प्रक्रिया है जो मानव की संपूर्ण पक्षों को प्रभावित करती है। ठीक है दोस्तों, और मूल्यांकन व शिक्षा का परस्पर घनिष्ठ संबंध है। अतः मानव के जन्म से मृत्यु तक किसी न किसी रूप में मूल्यांकन किया जाता है। तो दोस्तों इसमें व्यापक मूल्यांकन के अंतर्गत कि मानव को किसी भी हद तक या किसी भी समय तक या जन्म से मृत्यु तक एक उसके अंदर मूल्यांकन होता रहता है। लेकिन दोस्तों वो मनुष्य के जीवन को भी प्रभावित करता है, लेकिन दोस्तों वो उसको दिखाई नहीं पड़ता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट स्टेप में दोस्तों हम बात करेंगे व्यापक मूल्यांकन के विभिन्न पक्ष। ठीक है दोस्तों, तो हम जान लेते हैं कौन कौन से पक्ष हैं। बालक के संपूर्ण पक्षों का मूल्यांकन करना ही व्यापक मूल्यांकन कहलाता है। ठीक है दोस्तों, जो बालक के संपूर्ण पक्षों का जो मूल्यांकन करना ही व्यापक मूल्यांकन कहलाता है। व्यापक मूल्यांकन के अंतर्गत विभिन्न पक्षों को सम्मिलित किया गया है। ठीक है दोस्तों, कौन कौन से पक्ष वो जान लेते हैं। इसमें दोस्तों जो पहला दिया है संज्ञानात्मक पक्ष है, दूसरा दोस्तों भावात्मक पक्ष है और तीसरा दोस्तों कौशलात्मक पक्ष है। तो दोस्तों जो आपका भावात्मक पक्ष है, तो दोस्तों इसमें आप मालूम करेंगे कि बच्चे को जो भाव क्या है, प्रक्रिया क्या है, उसके अंदर क्या एक नैतिक विकास हुआ है या क्या एक व्यवहारिक विकास हुआ है। तो दोस्तों इस आपका भावात्मक पक्ष में आ जाएगा। और दोस्तों कौशलात्मक पक्ष, ठीक है दोस्तों, इसमें स्किल से रिलेटेड है, बच्चों ने क्या सीखा है, क्या सिस्टमेटिक ढंग से, तो दोस्तों इसमें स्किल के बारे में कहा गया है। तो दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसे लगा, अच्छा लगा तो कमेंट कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों।